Suman Gupta ने अब पूरी तरह से पौराणिक शोज की तरफ रुख कर लिया है। इनके पिछले चार शो पौराणिक शो ही थे। तो चलिए जानते हैं Suman Gupta के जीवन की कहानी कैसी है, ये टेलीविज़न इंडस्ट्री में कैसे आई।
Mythological TV.
Suman Gupta का जन्म 28 अप्रैल को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ। इन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई पूरी की HR college of commerce and economics Mumbai university से। इन्होंने ग्रेजुएशन तक पढ़ाई की है। इन्होंने शुरुआत में काम किया रेड एफएम में, जिसमें कि ये एज ए रेडियो जॉकी काम करती दिखाई दी। Suman Gupta हिंदू धर्म से संबंध रखती हैं। इन्होंने एक्टिंग में डेब्यू किया 2011 में और ये सबसे पहले बॉलीवुड का रुख करती नजर आई। 2011 में आई movie no one killed Jessica में इन्होंने एक छोटा सा ही स्पोर्टिंग किरदार निभाया। तो वहीं मूवीज़ में या इसके अलावा भी मिड समर मिडनाइट मुंबई में एसीपी प्रियंका का रोल करती दिखाई दी। ये भोजपुरी सिनेमा तक का सफ़र तय कर चुकी हैं। इन्होंने भोजपुरी मूवी मेरी निगाहें में लक्ष्मी का रोल किया था। तो वहीं टेलीविज़न इंडस्ट्री में इन्होंने डेब्यू किया 2014 में। ये सबसे पहले लाइफ ओके के शो गुस्ताख दिल में गुंजन का रोल करती दिखाई दी। स्टार प्लस के शो एक घर बनाऊंगा में इन्होंने किरण का रोल किया। तो वहीं सब टीवी के फैंसी शो बालवीर में ये थर्ड गाल परी का रोल करती नजर आई। इस शो से भी इनको काफ़ी पहचान मिली। इसके बाद इन्होंने डेब्यू किया पौराणिक शोज़ में। ये सबसे पहले नजर आई 2017 में कलर्स के शो करम फलदाता शनि में, जिसमें कि इन्होंने रानी तारामती का रोल किया था। इसके बाद ये बिग मैजिक के शो Baal Krishna में Mata Yashoda का लीड रोल करती नजर आई। इस शो से Suman Gupta को काफ़ी पहचान मिली। स्टार प्लस के शो Karn Sangini में इन्होंने महारानी गांधारी का रोल किया था। तो वहीं अब सोनी टीवी के शो Yashomati Maiyya Ke Nandlala में इन्होंने Mata Devaki का रोल किया है। ये छोटे पर्दे पर अब तक श्री कृष्ण की दोनों माताओं का रोल करती नजर आ चुकी हैं। तो वहीं Suman Gupta फिलहाल सिंगल हैं, लेकिन इनका अफेयर अनिकेत शर्मा के साथ है। तो कुछ ऐसी है Suman Gupta के अब तक के जीवन की कहानी। आपको Suman Gupta का कौन सा शो पसंद है हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।